Hello friends, Bitiya cooking में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम रात के बचे हुए चावलों से आपको soya biryani बनाना बताएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमने रात के बचे हुए चावल लिए हैं, तो और हमने ये सोयाबीन की बड़ी ली है, इनको हम ले लेते हैं अपने अकॉर्डिंग। और इसमें हम थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे जिससे कि ये हमारी अच्छे से हो जाएंगी, गल जाएंगी। तो इस तरीके से हमने इसमें गर्म पानी डाल दिया है और इस तरीके से हम चम्मच से इनको हिला देते हैं और एक से दो मिनट के लिए इसी तरीके से पानी में रहने देंगे। तो देखिए, हम एक से दो मिनट के बाद ये हमारी अच्छे से हो चुकी हैं। तो अब हम इनको फूल चुकी हैं। अब हम इनको निचोड़ कर इस तरीके से हाथ से इसका पानी निकाल देना है और सारी निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो इसी तरीके से हमें सारी सोया बड़ी निकाल ली है हमने। देखिए, आप देख सकते हैं। दूसरी तरफ हमने और भी सामान लिया है। तो देखिए, हमने हरी मिर्ची, प्याज, धनिया, आलू और आधा नींबू और ये लिए हमने रमास की फली और एक टमाटर। आप और भी वेजिटेबल और भी कोई भी सब्जियां ले सकते हैं अपनी पसंद के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स, ये कढ़ाई रखी है हमने, इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे। बहुत ही कम ऑयल में बनाएंगे, हेल्दी और टेस्टी। तो देखिए, ये और ये तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें हम आज थोड़ा सा ज़ीरा ऐड डालेंगे। जीरे को तड़कने के बाद हम इसमें डालेंगे अपनी जो लंबी कटी हुई है जो हरी मिर्ची, वो हरी मिर्ची डाल देते हैं। और इसी के साथ में हम अपने डालेंगे लंबी लंबी स्लाइसेस में कटी हुई प्याज को। और इसको हमें ज़्यादा नहीं, लगभग एक से दो मिनट के लिए इसी तरीके से भूनना है प्याज को। ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है हमें। तो देखिए, इस तरीके से हमने इसको कर लेते हैं, आप देख सकते हैं। तो देखिए, हमने एक से दो मिनट के लिए इसको भून लिया है और इसमें अब हम कुछ मसाले डालेंगे। तो हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, आधा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रहे हैं। आप अपने तीखे के अकॉर्डिंग मिर्ची ऐड कर सकते हैं। और साथ में ही आधा चम्मच धनिया पाउडर और इसको मिक्स कर लेते हैं। इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए, हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को ऐड करें और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमने इसको अच्छे से मिक्स किया है और इस एक मिनट तक। और इसके बाद हम इसमें अपना कटा हुआ पका टमाटर डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से होने देते हैं। एक मिनट तक हमें इसको एकदम ज़्यादा नहीं पकाना है, केवल एक मिनट तक इस तरीके से चलाते हुए पका लेना है। तो देखिए, ये हमारा एक मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं अच्छे से टमाटर को। और इसकी के बाद हमारी जो सब्जियां थी वो डाल देते हैं। हमने आलू डाले हैं और इसी के बाद हम अपनी रमास की फलियां डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो देखिए हमने रमास की फली डाल दी है और अच्छे से मिक्स कर दें। इसको एक से दो मिनट के लिए इसी तरीके से भून लेना है। और एक से दो मिनट के बाद में हम इसमें, उसके बाद हम इसमें सोयाबीन की बड़ी डालेंगे। तो हम अब सोयाबीन की बड़ी डाल देते हैं और इनको भी लगभग एक मिनट तक इसी तरीके से मिक्स करते हुए चलाते रहना है। ज़्यादा नहीं करना है हमें, बस सिर्फ एक मिनट के लिए। तो हमें इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिए और इसी के साथ में अब हम इसमें डालेंगे, तो हम इसमें डाल देते हैं अपना आधा कटोरी के करीबन पानी, जिससे कि हमारी जो सब्जियां हैं अच्छे से गल जाएंगी। तो इस तरीके से हमने आधा कटोरी पानी डाल दिया है और इन सब्जियों को अच्छे से गलने देते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम इनको देखेंगे तीन से चार मिनट के बाद। तीन से चार मिनट के बाद ये हमारी अच्छे से पककर रेडी हो चुकी हैं सारी सब्जियां। आप देख सकते हैं पानी भी पूरा सोख हो गया है। और इसी के साथ में हम आधा नींबू का रस डाल रहे हैं। आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसमें अमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ में हम ये डाल रहे हैं बिरयानी मसाला और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो देखिए इसको अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से अमेजिंग और टेस्टी बनकर रेडी होती है। और इसके बाद हम अपने चावल डाल देंगे और इनको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप इसी तरीके से इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अगर कहीं आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देखिए इस तरीके से हमने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं। और ये बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग हमारी सोयाबीन की बड़ी होगी बिरयानी बनकर रेडी हुई है। और देखिए हमारे बासी चावलों का बहुत ही अच्छे से यूज़ हो चुका है। तो फ्रेंड्स आप इसी तरीके से बनाएं और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपकी soya biryani कैसी बनी। तो बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग बनी है हमारी। So so thank you friends.